प्रतापगढ़ राज्य में धर्मशील राजा राज्य करते थे। उनके राज्य में प्रजा बहुत खुश थी।
बेटा शौर्यवान, ओ शौर्यवान, खेत पर नहीं चलना है क्या? बहुत आलसी हो गए हो तुम।
क्या पिताजी, आपसे कितनी बार कहा है मुझे नींद से न जगाया करो। कितना अच्छा सपना देख रहा था राजकुमार बनने का, आपने जगा दिया।
जब राजकुमार बनना था तो किसी राजा के यहाँ पैदा होता, इस गरीब की झोपड़ी में क्यों पैदा हुआ?
शौर्यवान अपने पिता के साथ खेत पर चला जाता है। अचानक धर्मशील को एक विचित्र रोग हो गया। राजवैद्य भी बुलाए गए।
महारानी जी, महाराज को क्षय रोग हो गया है। हम लोग सारे प्रयास करके हार गए, लेकिन महाराज की हालत में कोई सुधार नहीं हो रहा है।
तो राजवैद्य जी, कोई तो उपाय होगा। ऐसा कौन सा काम है जो करने पर भी ना हो, और ऐसा कौन सा रोग है जिसका उपचार न हो?
परेशान ना हो महारानी, उपाय है, लेकिन बहुत जोखिम भरा। अपनी जान दांव पर लगानी पड़ सकती है। अपने राज्य के बाहर एक गुफा में आम का वृक्ष है, उस पर दिव्य फल आते हैं। उन फलों को खाने से महाराज की बीमारी ठीक हो सकती है।
राजवैद्य जी, आप कहो तो मैं अपने महाराज के लिए उस पूरे वृक्ष को फलों सहित यहीं ले आऊंगा। आप हमें केवल उस जगह का नाम बताएं।
नहीं सेनापति, यह बल से नहीं बल्कि बुद्ध से करने वाला कार्य है। इसलिए सबसे पहले तुम राज्य के बुद्धिमान और हिम्मत वाले व्यक्तियों को ढूंढो।
सेनापति राज्य में घोषणा करवा देता है।
सुनो सुनो, महाराज इस समय बहुत बीमार है। उन्हें ठीक होने के लिए दो आमों की आवश्यकता है। जो भी दो आम लाकर दे सके वह राजमहल में आए।
घोषणा सुनकर कुछ लोग राजमहल भी गए, लेकिन गुफा से आम लाने की बात सुनकर डर गए। शौर्यवान भी राजमहल गया। राजवैद्य ने जब शौर्यवान को देखा तो कहा,
बेटा, तुम अभी बालक हो, इतना जोखिम भरा कार्य तुम कैसे कर पाओगे?
राजवैद्य जी, वीरता और ज्ञान की कोई उम्र नहीं होती, इसलिए आप निश्चित होकर मुझे वह आम के फल लाने की आज्ञा दीजिए।
शौर्यवान राजवैद्य के अनुसार फलों को लाने गुफा की तरफ चल दिया।
शायद यही वह गुफा है और इसी के अंदर मुझे वे फल मिलेंगे।
रुक जाओ बालक, पेड़ की तरफ मत बढ़ना।
मैं रुक नहीं सकता क्योंकि मेरे महाराज बहुत बीमार हैं। मुझे इन फलों की आवश्यकता है।
मैं तुम्हें दो फल दे सकता हूं, लेकिन इन दो फलों के बदले मुझे तीन सवालों के जवाब चाहिए।
आप अपने सवाल पूछो, मैं हर सवाल का जवाब देने की कोशिश करूंगा।
मेरा पहला सवाल, ऐसा क्या है जो आज भी है और कल भी होगा? दूसरा, ऐसा क्या है जो आज तो नहीं है लेकिन कल होगा? तीसरा, ऐसा क्या है जो आज तो है पर कल नहीं होगा?
लड़के को जब सवालों के जवाब समझ नहीं आए तो उसने कहा,
मुझे थोड़ा समय चाहिए, मैं आपके इन तीनों सवालों के जवाब दूंगा।
ठीक है, मुझे इन तीन सवालों के जवाब दो दिन में चाहिए, और यदि दो दिन में जवाब लेकर ना आए तो मैं यहीं पत्थर की मूर्ति बना दूंगा।
लड़का राक्षस की बात सुनता है और सवालों के जवाब ढूंढने चल देता है। लड़का दिन भर घूमने के कारण थक जाता है।
घूमते हुए शाम हो गई है, इस राज्य के राजमहल तक आ गया हूं, लेकिन अभी तक एक भी सवाल का जवाब नहीं मिला।
लड़का दिन भर घूमने के कारण थक जाता है और राजमहल के किनारे बहने वाली नदी के पास बैठ जाता है।
अरे देखो देखो कितना सुंदर युवक है। ये अपने राज्य का तो लगता नहीं है। चलो मालूम करते हैं ये कहाँ रहता है और यहाँ क्यों आया है।
राजकुमारी मन ही मन उससे विवाह करने की ठान लेती है।
सुंदर युवक, तुम कौन हो और हमारे राज्य में क्या करने आए हो?
मैं इस राज्य में नया हूं और भटकते भटकते तुम्हारे महल के पास आ गया था, यहीं विश्राम करने लगा।
क्या आप मुझसे विवाह करेंगे? मैं आपसे विवाह करना चाहती हूँ।
राजकुमारी की विवाह वाली बात से शौर्यवान भौचक्का रह जाता है।
बोलो, करोगे मुझसे शादी?
नहीं राजकुमारी, मैं यहाँ अपने कुछ सवालों के जवाब पाने के लिए भटक रहा हूँ। जब तक मुझे मेरे सवालों के जवाब नहीं मिल जाते तब तक मैं विवाह तो क्या ठीक प्रकार से भोजन भी नहीं कर सकता।
आप अपने सवाल बताएं, मैं उनका जवाब देने की कोशिश करूंगी।
वह क्या है जो आज भी है और कल भी होगा? वह क्या है जो आज तो नहीं है लेकिन कल होगा? और तीसरा सवाल, वह क्या है जो आज तो है लेकिन कल नहीं होगा?
राजकुमारी बहुत बुद्धिमान लड़की थी। उसने शौर्यवान से कहा।
मैं इन सवालों के जवाब दे सकती हूँ, लेकिन जवाब मिलने के बाद आपको मुझसे शादी करनी होगी। मैं इन सवालों के जवाब कल सुबह दूंगी।
शौर्यवान राक्षस को सवालों के जवाब सुनने के लिए बुला लेता है। फिर सब वेश बदलकर बनिए दुकान पर जाते हैं।
मुझे गरीब बच्चों के लिए आश्रम बनवाना है, इसलिए मुझे एक हजार सिक्के की जरूरत है। क्या आप मदद करेंगे?
दीनू, इन्हें एक हजार सोने के सिक्के दे दो।
मैं इस प्रकार सिक्के नहीं ले सकती। मैं एक सिक्के पर आपको एक कोड़ा मारूंगी।
लेकिन आपको मुझे विश्वास दिलाना होगा कि मेरा यह धन गरीब बच्चों की शिक्षा पर खर्च होगा।
राजकुमारी बिना कुछ कहे आगे बढ़ गई और कहा,
इस बनिए पास धन है और उसे अच्छे काम में लगाने की नीयत भी है, इसीलिए इन्हीं अच्छे कर्मों के कारण यह स्वर्ग जाएगा। अर्थात उसके पास जो आज है वह कल भी होगा।
सभी थोड़ा आगे चलते हैं और देखते हैं कि एक तपस्वी तपस्या कर रहा है। राजकुमारी उसके आगे थोड़ा धन रख देती है।
ये क्या है? हटाओ इसे, हटाओ, ये हराम का धन है, मैं इसे नहीं ले सकता।
राजकुमारी कुछ आगे चली और कहा,
यह महात्मा सुखों को छोड़कर कठिन तपस्या कर रहा है, इसलिए इसके पास आज तो कुछ नहीं है, लेकिन कल इसके पास सब कुछ होगा। यह आपके दूसरे सवाल का जवाब है। भाई, हम लोग बहुत भूखे हैं, थोड़ा भोजन हमें भी दे दो, बहुत जोर से भूख लगी है।
भागो भागो यहां से, न जाने कहां से चले आते हैं। कितने दिनों बाद भोजन मिला है, मैं नहीं दूंगा।
यह भिखारी दूसरों की मदद करना नहीं चाहता, इसलिए यह ईश्वर को खुश नहीं कर सकता। इस कारण इसके पास जो आज है वह कल नहीं होगा। अर्थात जो इंसान बांटना नहीं जानते उनके पास आज जो है वह कल नहीं होगा। यह आपका तीसरा जवाब है।
राक्षस सभी सवालों के जवाब पाकर खुश हो जाता है और लड़के को दो आम दे देता है।
लो महाराज, यह जादुई आम। उम्मीद है कि इन दिव्य फलों को खाकर आप जल्दी स्वस्थ हो जाएंगे। अब मुझे अपने घर जाने की अनुमति दीजिए।
वह लड़का आमों को लेकर अपने घर पहुंचा।
पिताजी, ये उज्जैन के राजा की इकलौती पुत्री है और इसको मैंने विवाह करने का वचन दिया है, इसलिए अब हम सब उज्जैन चलेंगे।
शौर्यवान अपने माता पिता के साथ उज्जैन आकर राजकुमारी से विवाह करता है और अपने माता पिता के साथ वहीं रहने लगता है।